नमस्कार दोस्तों, मैं रजनीश कुमार पांडे एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel practice mock SSC पर। प्यारे दोस्तों, हर बार की तरह इस बार भी यही कहूँगा कि जैसे भी हैं अच्छे होंगे और खूब मन लगाकर पढ़ाई कर रहे होंगे। इस समय बहुत ही कीमती समय चल रहा है आप लोगों के लिए, क्योंकि एग्ज़ाम कंटिन्यू आ रहे हैं। तो इस समय यदि परेशानी भी हो, थोड़ा बहुत तबीयत भी ख़राब हो, तो उससे मतलब थोड़ा सा समझौता कीजिएगा, लेकिन पढ़ाई से समझौता नहीं करना है, ठीक है। क्योंकि इन्हीं थोड़े से दिन की मेहनत, ठीक है, भविष्य में ज़्यादा मेहनत करने से मतलब रोक सकती है। समझ रहे होंगे इशारा, ठीक। तो मतलब जो भी आपका सपना है उस सपने के लिए पढ़ें, खूब मन लगाकर पढ़ाई पढ़ाई करें। मैं और आप इस जर्नी में साथ हैं, ठीक है। practice mock आपके साथ है। चलिए शुरू करते हैं आज के महत्वपूर्ण प्रश्न। दमदार सेशन होने वाला है आज का, ठीक है। मैं आप लोगों के लिए कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न भी लेकर आया हूं आज की सीरीज में, ठीक है। तो उन सबको हम लोग देखेंगे, ठीक, उन सबको हम लोग देखेंगे। उससे पहले उससे पहले मैं आप लोगों के लिए बता दूं कुछ जो इम्पोर्टेंट है जो आज का के लिए है। प्यारे दोस्तों, right to walk Punjab, Punjab Bharat का पहला ऐसा राज्य है, पहला ऐसा स्टेट है जो इस तरीके की योजना लेकर आया है, राइट टू वॉक, भारत का पहला राज्य पंजाब। इसके साथ साथ बच्चों के लिए, प्यारे दोस्तों, बच्चों के लिए स्वास्थ्य यानी कि हेल्थ डिजिटल कार्ड, बच्चों के लिए हेल्थ डिजिटल कार्ड जारी करने वाला भारत का पहला राज्य हमारा प्यारा उत्तर प्रदेश, ठीक है। तो यूपी भारत का पहला ऐसा राज्य है जो बच्चों के लिए स्वास्थ्य डिजिटल कार्ड मतलब लेकर आया है, ठीक है। डिजिटल स्वास्थ्य कार्ड लेकर आया है ये बच्चों के लिए। इसके साथ साथ इसके साथ साथ एक चीज और देखेंगे, अगर मैं बात करूं, एक योजना आई है पोषण भी और पढ़ाई भी, पोषण भी और पढ़ाई भी। इस योजना को लॉन्च किया है स्मृति ईरानी ने, स्मृति ईरानी, ठीक है, यूनियन मिनिस्टर स्मृति ईरानी। आप लोगों के लिए प्रश्न है, स्मृति ईरानी के पास कौन सा मंत्रालय है? इसके साथ साथ एक चीज और देखेंगे, हाल ही में श्री योगी आदित्यनाथ जो कि यूपी के सीएम है, इन्हें एक पुरस्कार से सम्माना गया है, एक पुरस्कार से मतलब सम्मानित किया गया है। और आप सभी को पता होगा उस पुरस्कार का नाम है भारत रत्न, भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड। ठीक है, तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री को हाल ही में भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो ये कुछ दमदार आज के जो वन लाइनर क्वेश्चन थे जो आप लोगों को जानना था वो मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ। शुरू करते हैं। Who among the following has become the new CEO of the Association of Assets Reconstruction Companies ARCs? इसके कौन सीईओ हैं? तो हरिहर मिश्रा, हरिहर मिश्रा इसके प्यारे दोस्तों कौन है? सीईओ हैं। ये थोड़ा सा है इसके बारे में, ये आप लोग पढ़ लीजिएगा। ठीक, अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में जो ऑर्किड के जो आठवें टाइटैनिक प्रिंस थे उनके आई ए ए के मेधावी सेवा पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया, उनका क्या नाम है? Recently the eighth titular prince of Arcot has been has been honoured with the IAA Meritorious Service Award 2023। What is his name? उनका नाम था नवाब मोहम्मद अब्दुल अली। देखिए इसमें वाजिब अब्दुल यूसुफ करीम, ऐसे ही एग्जामिनर कंफ्यूज करता है, तो अब्दुल याद रखेंगे, नवाब मोहम्मद अब्दुल अली, ये इनका पूरा नाम है जिन्हें ये पुरस्कार मिला है। अगला क्वेश्चन, इसे थोड़ा सा आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है, इसे थोड़ा सा देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। हाल ही में फीओ ने व्यापार और निवेश को बढ़ावा देने के लिए बिजनेस रूस के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए। एफआईईओ का मतलब recently FIEO has signed a memorandum of understanding with Business Russia to promote trade and investment. FIEO stand for, ठीक है, एफआईईओ स्टैंड फॉर, तो प्यारे दोस्तों इसकी जो फुल फॉर्म है वो है federation of Indian exporter organisation. अगर मैं बात करूं तो ये एक्सपोर्ट करता है रशिया के साथ यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के डॉलर 5 बिलियन फाइनेंशियल ईयर 24 में, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर है federation of Indian exporter organisation का हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। इसके डायरेक्टर जनरल या सीईओ है डॉक्टर अजय सहाय, याद रखिएगा, ठीक। अगला क्वेश्चन, The forest department of which state has declared three new wildlife conservation reserve, Sorsan in Baran, ठीक, and uh, Khichan in Jodhpur and Bhilwara in uh, Hamirgarh in Bhilwara, that will protect the rare and endangered wildlife of the state. तो अब ये स्टेट का एक तरह से नाम पूछ रहा है। तो मेरे प्यारे दोस्तों जोधपुर, ठीक है, भीलवाड़ा, ठीक है, तो ये यहां से तो आप लोगों ने तुरंत पकड़ लिया होगा कि इसका उत्तर तो सर राजस्थान है, तो इसका उत्तर राजस्थान ही है, याद रखिएगा। इसमें एक चीज देखिएगा, थोड़ा सा आप लोग देख लीजिएगा, इसमें, इसमें जो है तीन नए वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन है, ठीक है, सौरसन, खिचन और हमीरगढ़। बाकी आप लोग इसे थोड़ा सा देख लीजिएगा, ये आप ही लोगों के लिए है। अगला question, international girls in ICT day is observed annually across the globe on fourth, मतलब विच डे इन अप्रैल। अंतरराष्ट्रीय लड़कियां आईसीटी दिवस अप्रैल के चौथे, मतलब क्या मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे या थर्सडे, कब मनाया जाता है मेरे प्यारे दोस्तों? तो ये मनाया जाता है हाल ही में 27 अप्रैल को मनाया गया, लेकिन इसमें जो है दिन डिसाइड किया जाता है अप्रैल का चौथा, फोर्थ थर्सडे इन अप्रैल, बृहस्पतिवार को यह दिन मनाया जाता है। इस बार की इसकी थीम है डिजिटल स्किल्स फॉर लाइफ, ठीक है, याद रखिएगा। अगला question, recently the west stand west stand at which cricket stadium has been renamed as the Sachin Tendulkar stand, ठीक है, तो प्यारे दोस्तों वो शारजाह क्रिकेट स्टेडियम है, ठीक है, शारजाह क्रिकेट स्टेडियम है, जिन्होंने सचिन तेंदुलकर के नाम पे मतलब ये स्टैंड का नाम रखा है उनकी पचासवें जन्म दिवस पे, ठीक है, उनके पचासवें जन्म दिवस पे ये रखा गया है, जो कि कहां पर है, यूएई, यूनाइटेड अरब एमिरात्स ने इसको जो है सेलिब्रेट किया है, ठीक। और क्रिकेट के मास्टर ब्लास्टर, क्रिकेट के भगवान की संज्ञा दी जाती है, तो आप सभी लोग उन्हें जानते होंगे। ये देखिएगा, एक power grid corporation of India limited PGCIL के बारे में कुछ स्टेटमेंट है। कहा जाता है कि क्या ये महारत्न कंपनी है, कि इसकी स्थापना या इसको जो है शामिल कब किया गया, 23 अक्टूबर 1989 को, और it is based in Mumbai, ये मुंबई में है। तो प्यारे दोस्तों पीजीसीआईएल महारत्न कंपनी है, बिल्कुल ठीक, और इसे जो है 23 अक्टूबर 1989 को किया गया था, बिल्कुल सही, लेकिन ये मुंबई में नहीं है मेरे प्यारे दोस्तों, ये है गुरुग्राम, यानी कि गुड़गांव में, गुरुग्राम में, ठीक है, तो याद रखिएगा। तो इसका स्टेटमेंट कौन सा हो गया, फर्स्ट एंड सेकंड सही है। अगला क्वेश्चन, यही मैंने आप लोगों को बताया, इसमें आप लोग थोड़ा सा देख लीजिएगा, ठीक है। ये मिनी रत्न ये महारत्न कंपनी है, याद रखिएगा। इसके बाद बात करते हैं recently GlaxoSmithKline Pharma has launched vaccine Shingrix in India to prevent shingles. मतलब इसमें जो अगर मैं बात करूं तो दाद के बारे में बात की गई है, जो कि चेहरे या शरीर को एक तरफ विकसित होता है, ठीक है। यह मतलब किसके कारण होता है? दाद, याद रखिएगा दाद कहते हैं ना, सिंगल्स हो रहे हैं मतलब, ठीक है, तो वो वायरस के कारण होता है। वो किसके कारण होता है प्यारे दोस्तों? वायरस के कारण, याद रखिएगा। सारी चीजों को पढ़िएगा, ये आप लोगों का है, क्योंकि देखिए अगर मैं आप लोगों के लिए इसी मतलब इतने कम समय में स्टैटिक भी लाऊं और जो डेली चल रहा है वो भी लाऊं और रिवीजन भी, तो लंबा हो जाएगा। तो जो आप लोगों को जानने के लिए था वो मैं कराता हूँ, ये ऑन स्क्रीन है, ये सब आप लोग पढ़िएगा। वीडियो को साथ में देखने के बाद भी दो बार जरूर देखिएगा, नोट्स जरूर बनाइएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। रिसेंटली द गवर्नमेंट ऑफ मतलब क्या, कौन से स्टेट की, has signed a memorandum of understanding with Oil India to develop new renewable energy source. ठीक, किस राज्य ने किया है? तो इसमें अगर आप थोड़ा बहुत भी पढ़ रहे होंगे तो आपको इसका उत्तर मालूम होगा, हिमाचल प्रदेश। ठीक है, हिमाचल प्रदेश ने ऑयल इंडिया के साथ मतलब ये एमओयू किया है। ठीक, ऑयल इंडिया लिमिटेड की बात करें, नोएडा है उत्तर प्रदेश में इसका हेडक्वार्टर है, सीएमडी इनके है रंजीत रथ। पहले भी ये डाटा आप तक पहुंचा चुका हूं। अगला question, Kaur Singh who passed away recently was associated with which of the following sports? तो मेरे प्यारे दोस्तों, Kaur Singh weight lift, sorry, Kaur Singh जो है वो बॉक्सिंग के लिए जानी जाती थी। कौर सिंह किसके लिए जानी जाती थी? बॉक्सिंग के लिए जानी जाती थी। Kaur Singh an Indian heavy weight champion boxer from Punjab has recently passed away in Kurukshetra, Haryana. He represented India in the Los Angeles Olympic in 1984. तीन बार गोल्ड मेडल जीता है सीनियर नेशनल बॉक्सिंग चैंपियनशिप में, एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप में और एशियन गेम्स में। इसके अलावा अर्जुन अवार्ड और पद्मश्री भी मिला है। ठीक है, तो कौर सिंह बॉक्सिंग, सिंह सिंह राइमिंग से याद रखिएगा, कौर सिंह बॉक्सिंग हो गया याद। ठीक है, प्रश्न ही क्या था, ये सब तो आप लोगों को मैंने एक्स्ट्रा बताया। मैं प्रश्न क्या था कि कौर सिंह जिनका निधन हुआ है वो किस खेल से, तो कौर सिंह बॉक्सिंग। ठीक है, तो आप लोगों को याद हो गया बस। और बताइए इससे इजी क्या होगा। ठीक, तो ऐसे ही कुछ अपने से भी याद करने की कोशिश किया कीजिएगा। I hope आप लोगों को सेशन पसंद आया होगा। प्लीज़ अगर पसंद आया हो, यूजफुल हो आप लोगों के लिए, शेयर जरूर कीजिएगा, लाइक कमेंट के माध्यम से मुझ तक अपनी बात भी पहुंचाएं। इसके साथ साथ डेली हम लोग जो है कुछ ना कुछ नया करने की कोशिश करेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा current affairs आप तक पहुंचाने की मैं कोशिश करूंगा। current affairs से संबंधित जो भी वह है उसे बिल्कुल छोड़ दीजिए। ठीक है, यदि अब भी चैनल पर नए हैं तो भरोसा रख सकते हैं, current affairs आपको किसी भी एग्जाम की बात करें, टॉप टू बॉटम, ऊपर से लेकर नीचे तक किसी भी स्तर का पेपर हो, current affairs से डरने की जरूरत नहीं है जब तक हम लोग आपके साथ हैं। ठीक है, बस चैनल को सपोर्ट कीजिएगा, बनाए रखिएगा। वनडे एग्जाम से लेकर मेंस तक के जितने भी current affairs पूछे जाते हैं वो सब मैं आप लोगों के लिए लेकर आऊँगा। ठीक है, खूब मन लगाकर पढ़ाई कीजिएगा। PracticeMock का जो ऐप है, जो वेबसाइट है, वहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चंस हैं आप लोगों के लिए। आप लोग अपनी प्रैक्टिस को जो है चेक कर सकते हैं, अपने स्तर को जांच सकते हैं, लेवल जांच सकते हैं, आप कहाँ स्टैंड कर रहे हैं, आपको कितने मेहनत और करने की आवश्यकता है। ठीक है, बने रहिएगा चैनल पे, सब्सक्राइब करिएगा और करवाइएगा। मिलते हैं कल पुनः इसी मंच के माध्यम से और नए दस महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए खूब मन लगाकर पढ़ाई कीजिए। मैं रजनीश कुमार पांडे आप लोगों से विदा लेता हूं। कल पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।